ट्रम्प कह रहे हैं कि अगर ब्रिक्स के देश डॉलर से हट कर अपनी अलग करंसी बनाएंगे तो अमेरिका इसे बरदाश्ट नहीं करेगा ट्रम्प ने कहा हमें इन देशों से एक प्रतिपधता की जरूरत है कि वो ना तो एक नई ब्रिक्स करंसी बनाएंगे और ना ही शक्तिशाली अमेरिकी डॉलर को बदलने के लिए किसी दूसरी करंसी का समर्थन करेगे अगर ऐसा हुआ तो उन्हें सौ फीसिदी टारिफ का सामना करना पड़ेगा अभी दुनिया का ज्यादा तर्व्यपार अमेरिकी डॉलर में ही होता है एक्सपर्ट के मताबिक फिलहाल 88 फीसिदी इंटरनाशनल लेंदेन डॉलर में होता है दो देशों के बीच उधारी का खाता भी डॉलर में होता है वैसे का ट्रांसफर भी डॉलर में और क्रूड ओयल भी डॉलर में ही खरीदा जाता है माना जाता है कि अमेरिका हमेशा से ही ब्रिक्स से असहज रहा ये दुनिया का दूसरा बड़ा संगठन है इस पे ब्रजील, रूस, भारत, चीन, साउथ आफरिका और अब इरान, मिस्र, एथोपिया और यूएई भी साथ है 2023 में पंद्रवे ब्रिक्स समिट के दौरा जहानसबर्ग में ब्रिक्स की एक अलग करंसी बनाने का प्रपोजल आया इसे दुनिया में डॉलर की दादगिरी को रोकने जैसे कदम के तौर पर देखा गया ऐसा देखा गया है कि जो developing countries हैं उसमें जब US dollar के reserves खतम होने लगते हैं तो उन companies के लिए अपना ज़रूरी समान इंपोर्ट करना भी कठिन हो जाता है इस समस्या को देखते हुए ब्रिक्स ने ये फैसला किया था कि हम फैसला किया उन्होंने एक तरह से इस पे विचार किया है अभी तो लाने की कोई वो नहीं है इस पे विचार चल रहा है कि हम एक अपनी currency निकालें ब्रिक्स जिससे हमारी dollar पर निर्भरता कम हो सके आलक ही भारत ने इस idea का समर्थर नहीं किया था विदेश मंत्री एस जैशंकर ने प्रपोजल को खारच करते हुए कहा था ब्रिक्स मुद्रा का कोई विचार नहीं है आने वाले लंबे समय तक मुद्राएं एक राश्ट्रिय मुद्दाबा नहीं रहेंगे अब जो लोग कह रहें कि ट्रंप की धंकी से भारत को कोई असर पड़ेगा उन्हें experts की ये बात सुरनी चाहिए तो दिखिए भारत बिलकुल भी इसके समर्थन में नहीं है जो डॉलर को replace करके एक और bricks currency बनाई जाए या कोई alternative currency बनाई जाए तो इसलिए भारत तो जो अपने व्यापार करता है वो डॉलर में करने से बहुत हमें कोई इसमें दिक्कत नहीं है हमें कोई इसमें चिंता की व्यात नहीं है माना जाता है भारत की विदेश नीती अभी ऐसे मोड पर है जहां world order चाहे जैसा भी बदल जाए हर मुश्किल घडी से भारत निकल सकता